क्योंकि जब आप बहुत अच्छा कर रहे होते हैं, तो आप वही करेंगे जिसकी जरूरत है, तब वो नहीं पूछेंगे. सुभा उठने के बाद मैं कैसे प्रेरित रहूं? आपको एक प्रेरित व्यक्ति नहीं होना चाहिए. आम तोर पर, जब हम किसी को प्रेरित हुआ कहते हैं, तो इसका मतलब होता है, उनका अपना कोई अजंडा है. जीवन का कोई अजंडा नहीं है. ये आपके लिए एक पूर्ण विक्सित जीवन होना है. एक जिंगूर, पूर्ण विक्सित जिंगूर होने की कोशिश कर रहा है. एक केंचवा, पूर्ण विक्सित केंचवा होने की कोशिश कर रहा है. एक पक्षी, पूर्ण विक्सित पक्षी होने की कोशिश कर रहा है. एक पेड़ पूर्ण विक्सित पेड़ होने की कोशिश कर रहा है एक मनुष्य को भी पूर्ण विक्सित मनुष्य होने के लिए प्रयास करना चाहिए हमारा बस यही काम है पर हम में से हर कोई अपना अजंडा बनाने में लगता है और हर तरह की चीज़ें करने लगता है नहीं, नहीं आप बस जीवन का एक टुकड़ा है खुद को ज्यादा गंभीरता से मत लीजिए क्योंकि मुझ से और आप से पहले अंगिनत लोग आकर जा चुके हैं हम? आया ना? वो कहां है? वो सारे लोग आपको लगता है वो सभी मूर्ख थे? वो सभी मूर्ख थे और वो मर गए कैसा है? नहीं वो भी आपकी ही तरह थे शायद वो भी अधिकारी रहे हों शायद वो राजा रहे हों, आप से भी बढ़कर हर तरह की चीज़ें अब सब उपरी मिट्टी बन चुके है ये भी उपरी मिट्टी बन जाएगा बस थोड़ा सा समय और जीवन एक छोटी सी चिंगारी है आपका बेटा कितना बड़ा है सर? 25? तो 27 साल पहले वो कहां था सर? तो अगर कोई यहां नहीं है तो हम कहते हैं कि वो मर चुके हैं, है न? 27 साल पहले वो मर चुका था हम उसे 100 साल देंगे सर 80 साल बाद वो फिर से मर जाएगा हम? आया ना? तो 27 साल पहले वो कितने समय तक मरा रहा था सर? हम? लंबे समय तक तो 85 साल या 80 साल बाद वो कितने समय तक मरा रहेगा, सर? बहुत लंबे समय तक तो हम सभी बहुत लंबे समय तक मरे रहेंगे हम बहुत ही थोड़े समय के लिए जीवित हैं हाँ? बहुत ही थोड़ा सा समय है मैं चाहता हूँ आप इसकी और इस त्रिष्टिकोंड से देखें आप कितने समय तक मरे रहेंगे? आप कलपना नहीं कर सकते तो मान लीजिए हम 10,000 साल तक या 1,000,000 साल या 10,000,000 साल तक मरे रहते हैं ठीक है? उसकी तुलना में आप कितने समय तक जीवित हैं? बहुत-बहुत छोटे समय तक जिसे आप जीवन कहते हैं वो एक छोटी से चिंगारी है आपको अकेली चीज यही करनी है कि आप उठें और एक पूर्ण विक्सिद जीवन के रूप में प्रकाशित हों? जब हमारे आसपास किसी चीज की जरूरत होगी तो हम स्वाभाविक रूप से उसे करेंगे क्योंकि जब आप अद्भुत रूप से अच्छा कर रहे होते हैं तो आप वही करेंगे जिसकी जरूरत है, है ना? जब आप दुखी होंगे, तब आप प्रेरित होंगे, हां? मुझे बताइए, जब आप बहुत खुश होते हैं क्या आपने खुद की ओर देखा है? आप कितने अच्छे और अद्भुत होते हैं आप किसी के लिए कुछ भी करने को तयार होंगे अगर जरूरी हो तो पीछे की और जुख जाएंगे, हां या ना? जब आप थोड़े परिशान होते हैं ये कितना मुश्किल है इसलिए अपने बच्चों को किसी चीज़ से प्रेरित होना मत सिखाईए ये सारी बगवास पश्चिम से आ रही है ये सभी सेल्फ हेल्प किताबें खुद को प्रेरित कीजिए, आत्म विश्वास पैदा कीजिए, अपने आप पर यकीन कीजिए आपने भगवान पर यकीन किया और इस दुनिया को इस हद तक नश्ट कर दिया अब आप खुद पर यकीन करते हैं, आप क्या करेंगे? ये सारा कच्रा पश्चिम से आ रहा है आपको प्रेरित होने की जरूरत नहीं है आपको बस इतना देखना है कि अभी ये अपने पून संभव स्तर पर कैसे हो अगर ये पून रूप से जीवित है तो ये वो सब करेगा जो ये कर सकता है, है न? जो ये नहीं कर सकता, उसे ये वैसे भी नहीं करेगा अगर आप सुबह किसी पक्षी को देखें यहाँ पक्षी है, आप जानते हैं आप कहां से आ हैं, सर? दिल्ली? तमिलनाडू, चन्नाई चन्नाई कववे को छोड़ कर, शायद महाँ कोई पक्षी नहीं है तो अगर यहाँ आप कोई पक्षी देखते हैं, सर छोटा पक्षी, सुबह में ये वो सब कुछ कर रहा होता है, जो ये कर सकता है है न? अलो? वो सब कुछ जो ये कर सकता है, वो कुछ नहीं छोड़ेगा आपको बस यही करना है वो सब कुछ जो आप कर सकते हैं, आप जो नहीं कर सकते हैं बिल्कुल ठीक है एक कीडा वो नहीं कर सकता, जो एक पक्षी करता है एक पक्षी वो नहीं कर सकता, जो एक हाथी करता है, एक हाथी वो नहीं कर सकता, जो हम करते हैं, हाया ना? लेकिन हमें वो करना चाहिए, जो हम कर सकते हैं, जो हम नहीं कर सकते हैं, वो कोई माइने नहीं रखता, जो हम कर सकते हैं, वो जरूर होना चाहिए. इसके लिए आपको बस यही समझने की जरूरत है कि जीवन एक छोटी सी चिंगारी है ये बस बुबुबुब और खत्म आपको समझ आए कि क्या हो रहा है उससे पहले ही आप जा चुके होते हैं जब तक आप दुखी ना हों दुखी लोगों का जीवन बहुत लंबा होता है सिर्फ उन्हें लगता है कि जीवन लंबा है अगर आप बहुत खोश हैं तो पुफ इससे पहले कि आप जाने की क्या हो रहा है ये खत्म हो जाएगा क्या आपने किसी खास दिन के और ध्यान दिया है आप बहुत खुश थे, 24 घंटे यूही निकल जाते हैं, थोड़े दुखी, 24 घंटे 10,000 साल जैसे लगते हैं, हाया ना? इसलिए समय बहुत रिलेटिव या सापेक शनुभव है, पर अगर आप इससे तुलना करते हैं कि आप कितने समय तक मरे रहेंगे, आप लाखों सालों तक मरे रहेंगे, आप बस थोड़ा सा ही जीवित रहें, इस बार किसी भी चीज से प्रेरित मत होईए, आपको बस यही कर प्रेरित मनुष्य नहीं बनना चाहिए, उसे सिर्फ जीवन का एक विसफोट होना चाहिए, उसके बाद वो नहीं पूछेगा, मैं सुभा उटने पर प्रेरित कैसे महसूस करूँ, आप किस चीज को लेकर प्रेरित हैं, किसी चीज से नहीं, अगर आप जीवित हैं, तो आ पर अब जिस तरह हम खाते हैं, जिस तरह हम सास लेते हैं, जिस तरह हम चीजें करते हैं, और नशीली चीजें, वगर है, सब कुछ, आम तोर पर शरीर मरना चाहता है, यह जीवित नहीं रहना चाहता, लोग, आपको पता है, यह सब कुछ पश्चिम से है, लोगों ने इस स अफरत करते हैं, ना पसंद नहीं, बलकि घ्रणा, पांच दिनों तक अगर आप कुछ ऐसा करते हैं, तो मुझे नहीं पता कि आप वीकेंड का आनंद कैसे उठाते हैं, वीकेंड में सिर्फ इतना होता है कि आप बेहोशी के हालत में होते हैं, या तो आप शराप पिये होते ह या किसी चीज में लिप्त होते हैं, ठीक है, उसके परे कोई बड़ा आनंद नहीं घटित हो रहा है, हाया ना, सतर पतिशत लोग अपने काम से नफरत करते हैं, आप इस तरह कैसे जी सकते हैं, आखिर आप ऐसी कोई चीज क्यों कर रहे हैं, जिससे आप नफरत करते हैं, नहीं को चलाते हैं, एक वैश्विक CEO, वो एक परिशान अवस्था में आते हैं और सद्गुरू, मैं इसे सहन नहीं कर सकता, वो हर रोज मुझ पर बहुत ज़्यादा दबाव डाल रहे हैं, मैं इसे नहीं संभाल सकता, तब मैंने उनके और देखा, अपने हाथ उठाए औ तो कम से कम आप समुदर के नारे टहल सकते हैं, शायद कोई और इस काम को आप से थोड़ी ज़्यादा खुशी से करें, क्या आपको लगता है आप ही धरती को घुमा रहे हैं, हलो, तकलीफ क्या है, क्या आप ही धरती को घुमा रहे हैं, क्या आप ही से सूरज के चारोर सब कुछ मुफ्थ है, है ना? हलो? सब कुछ मुफ्थ है, आपको बस एक पूर्ण विक्सित जीवन बनना है अपने आपको बहुत ज़्यादा धार्णाओं, दर्शनों, मान्यताओं, बेतु के विचारों और भावनाओं से बांद कर आप जो हैं, उससे कम मत होए, नहीं, आप जो हो सकते हैं, उससे कम कभी नहीं होना चाहिए आपको किसी दूसरे जतना अच्छा नहीं बनना है, और आप कभी हो भी नहीं सकते, क्योंकि सभी अलग हैं पर आप जो हो सकते हैं, उससे कम नहीं होना चाहिए तो आपको इसके लिए प्रेड़ना की जरूरत नहीं है आपको जीवन्तता की जरूरत है 25 के उम्र में अगर आप बहुत जीवन्त नहीं है तो आपको थोड़े साहरी की जरूरत है चन्नाई आम तोर पर सुबा सुबा जीवन्त होता है ये बैंगलोर की तरह नहीं है बैंगलोर दस बज़े उठता है चन्नाई आम तोर पर सुबा पांच बज़े से ही जीवन्त हो जाता है इसलिए अपने बच्चों को प्रेरित मत कीजिए ये ज़रूरी नहीं है आपको देखना है कि वो कैसे आनंद पून और जीवन्त रहते हैं इसमें उनका शरीर और उनकी बुद्धी सबसे अच्छे तरीके से काम करेंगे अरे क्या वो बस खुश रहेंगे और कुछ नहीं करेंगे आप मुझे बताइए आप खुश होते हैं तब ज्यादा करने को इच्छुक होते हैं या दुखी होते हैं तब जब आप खुश होते हैं तब जिसकी भी जरूरत होती है आप उसे करने को तैयार होते हैं है ना जब आप बहुत खुश होते हैं, तो आप अपने भोजन, अपनी नींद को छोड़ने के इच्चुक होंगे, और जो करने की ज़रूरत है उसे करेंगे, है ना? जब आप नाखुश होते हैं, ओ, आप से कोई काम करवाना कितना मुश्किल है, हाई या ना? तो एक पत्नी ने अपने पती को टेलिग्राम भेजा, जो एक तीन महिने की ट्रेनिंग पर था, आई येस, उसने एक टेलिग्राम भेजा, चिंता करनी शुरू कर दीजिए, बागी समचार खत में लिखूंगी, खुद के साथ ऐसा मत कीजिए, पच्चीस की उम्र में आप चिंता करनी शुरू कर दीजिए, बागी सब पीछे आ जाएगा, अगर आपको तनाव, बेचैनी महसूस हो रही है, तो आपकी अपनी बुद्धी आपके खिलाफ हो गई है, अगर आप ये समझते हैं, कि सारा मानवी अनुभव भीतर से आ रहा है, कर रहा है! झाल झाल